नमस्कार अप लाइफ सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ गरिमा भारते बिहार विधान मंडल में बजट सत्र चल रहा है रोज कोई न कोई खबर बिहार विधान मंडल से सामने आही जाती है लगातार पक्ष और विपक्ष के बीच हंगावा होता रहता है वार प्रतिवार का दौर चलता रहता है लेकिन आज विपक्ष के तरफ से फिर से सत्ता पक्ष पर निशाना साधा गया है निशाना किस बात पर साधा गया है वो भी हम आपको बता रहे हैं कुछ दिनों पहले बीते साल जो सिप्टेंबर के महीने में पटना जलजमाओ की चपेट में था बहुत सारे लोग परिशान थे उसको मुद्दा बना कर फिर से विपक्ष ने सरकार को घेरने की कोशिश की है विपक्ष के और से राज़त की और से भाई विरेंदर ने सुशील कुमार मोदी जो की बिहार के डिपिटी सीम है उपमुखे मंतरी है उनके खिलाफ नारे बाजी की है राज़त के कुछ और सदस भी उनके साथ शामिल है वो लोग सभी मिलकर सुशील कुमार मोदी की खिलाफ नारे बाजी कर रहे हैं उन पर इलजाम लगा रहे है कि पटना जब जलजमाओ की चपेट में था तब सुशील मोदी हाफ पैंट पहन कर महले वालों को छोड़ कर महले से भाग रहे थे दो लोगों की मदद नहीं कर र अःगर को फोरकर भामना बंच करो कोदी जी हाथ पैट्पेंट कर भागना बंच करो वाऑन बंच करो वह वतीक शरण सरो अगर ही तो सरम नहीं तूमरो कि अधिया जिन से इसमार है करू कर कि ते दनरे जो डाँसे को म्न आसे जो शुपनारम करद रहा इसमार jam करी अधिया जो डूनमर कर रूंतित नस जंगा रह्ली होग मनी जो इसमेश्ट है कि अभूदी निकम्भी है जो सरकार निकम्भी है जो जो सरकार हुना करी होंग मिक्युन थे कुलिये धिश्ता कर दोडंडी है। तेल मौधिक परक स्थक्राम करो देल बाडी सरम करो है फाग जाने लिद्स सेंबना है फाग जैता को छोड़कर भाग जैया है है हमाथ ये भाग के बहने рег CDC पहते है Oke बहुत के बद्स को कते बले अ願े के साझ और अज़ागां में करो के वो सरकार भी कर्वी है जो सरकार जल जमाने रोके वो सरकार भी कर्वी है करो को करो को कि हां परकश साय करो अचिया भी कर दो हुआ है जोत लुए ज़ह करो तो जैसा कि आपने विडियो में देखा और सुना जोरदार नारे लगाए जा रहे हैं बिहार विधान सभा के सामने भाई विरेंद्र अगवाई कर रहे हैं कई सारे राज़त के नेता राज़त के MLA वहाँ पर खड़े हैं जो भाई विरेंद्र का साथ दे रहे हैं सुशील कुमार मोदी जो की बिहार के उपमुख्य मंत्री हैं उनके खिलाफ नारे लगाये जा रहे हैं बीते साल सेप्टेंबर के महीने में पटना में जो जलजमा हुआ था उसको मुद्दा ब बाद ये सारी बाते सामने आई है जहां पर राज़त की ओर से सुशील कुमार मोदी को टार्गेट बना कर उन पर निशाना सादा जा रहा है ये इलजाम लगाये जा रहे हैं कि सुशील कुमार मोदी बार के समय में जलजमाओ के समय में जब पटना के लोग जलजमाओ से प पूरा नहीं किया था इसी को लेकर राज़त की ओर से खासकर के भाई विरेंद्र जो है वो सुशील कुमार मोधी हाफ पैंट पहन के भाग गए के नारे लगा रहे हैं सुशील मोधी से सवाल कर रहे हैं कि जलजमाओ के वक्त में वो जनता को छोड़ कर कहां और क्यू चले ग के साथ हाफ पैंट में बाहर निकले थे उनके घर में जो काम करने वाले स्टाफ थे वो भी उनके साथ नहीं निकल पाये थे साथी साथ उन्होंने अपने पड़ोसियों की भी मदद नहीं की थी इसी को लेकर आज फिर से विधान मंडल में हंगामा देखने को मिला आप ला